हेलो दोस्तों, welcome to our channel the Indian Stark. Guys, आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं Fire Boltt Infinity smart watch versus Fire Boltt Supernova smart watch के बारे में। इन दोनों smartwatch की फुल कंपैरिजन करेंगे और देखेंगे कि आपके लिए कौन से smartwatch सबसे ज्यादा बेस्ट हो जाती है, क्योंकि इनकी प्राइस को देखा जाए तो प्राइस अराउंड आपको दोनों की सेम देखने को मिल जाएगी, लेकिन बिल्ड क्वालिटी, डिजाइन और फीचर में देखा जाए तो बहुत ही ज्यादा डिफरेंस जो है देखने को मिल जाएगा। तो आपके लिए कौन से smartwatch बेस्ट निकल कर आ जाती है अगर आप इन दोनों में से बाई करना चाहते हो तब। तो इन सब चीजों को इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो समझ में आएगी और अच्छी लगेगी तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसी अपडेट, कंपैरिजन और अनबॉक्सिंग की वीडियो जो लेके आते रहता हूँ। और आपके मन में कोई सवाल या डाउट हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो या मुझे Instagram पे डीएम कर सकते हो। तो आइए जल्दी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करें इन दोनों smartwatch के बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन के बारे में, तो बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन में आपको डिफरेंस मिलेगा। हालांकि दोनों smartwatch आपको मेटल फ्रेम की देखने को मिल जाएगी, लेकिन डिजाइन देखा जाए तो इसमें आपको बहुत ही ज्यादा डिफरेंस जो है देखने को मिल जाएगा। Fire Boltt Infinity smart watch आपको सर्कुलर डायल शेप में देखने को मिल जाएगी, जबकि Fire Boltt Supernova आपको रेक्टेंगुलर डायल शेप में देखने को मिल जाएगी। और दोनों smartwatch में आपको सर्कुलर क्राउन रोटेटरी बटन का सपोर्ट जो है देखने को मिल जाएगा, जो कि मल्टी फंक्शन वर्क करेगा। लेकिन इन्फिनिटी smartwatch में आपको तीन बटन देखने को मिल जाएगा, दो है सर्कुलर टैब बटन और एक है क्राउन वर्किंग। जब वहीं पे सुपरनोवा में क्या है कि आपको दो बटन दिए गए, एक है सर्कुलर क्राउन रोटेटरी बटन और एक है फ्लैट टैप नेविगेशन। तो ये डिफरेंस निकल कर आ जाता है। और स्पीकर ग्रिल में आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। और दोनों में आपको सिलिकॉन का स्टेप जो है देखने को मिल जाएगा, लेकिन सुपरनोवा का स्टेप थोड़ा सा अलग देखने को मिलेगा, ये एप्पल वॉच अल्ट्रा वाला स्टेप देखने को मिल जाएगा। और दोनों का स्टेप आप रिमूव कर सकते हो, लेकिन ईजी तरीके से आप रिमूव नहीं कर सकते हो। स्क्रू को यहाँ पे खोलना पड़ेगा, जो कि आपको थोड़ा सा यहाँ पे टफ लगने वाला है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, तो चेंज हो जाएगा, बस थोड़ा सा यहाँ पे आपको हार्ड वर्क करना होगा। तो बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन देखा जाए किसकी बेस्ट निकल कर आ जाती है, तो दोनों की बिल्ड क्वालिटी डिजाइन आपको बेस्ट निकल कर आ जाती है। बस यहाँ पे डिफरेंस है, एक है सर्कुलर और एक है रेक्टेंगुलर। तो आपको किस शेप की वॉच अच्छी लगती है, सर्कुलर या रेक्टेंगुलर, ये अपने मन के अकॉर्डिंग या अपने चॉइस पे आप परचेस करिएगा। और फ्रेंड्स, बात करें इन दोनों smartwatch के स्पेसिफिकेशन के बारे में, तो Fire Boltt Supernova में आपको 1.78 इंच की AMOLED डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट जो है देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ में 368 इंटू 448 का पिक्सल रेजोल्यूशन दिया गया और 550 का नीट पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट मिल जाएगा। साथ ही साथ में मल्टीपल वॉच फेसेस का सपोर्ट दिया गया और इसमें आपको 8 यूआई मेनू का सपोर्ट जो है देखने को मिल जाएगा। जबकि Fire Boltt Infinity smartwatch में आपको 1.6 इंच की यहाँ पे एचडी डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी और इसमें भी आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट जो है देखने को मिलने वाला है। और इसमें आपको 400 इंटू 400 का पिक्सल रेजोल्यूशन का सपोर्ट मिल जाएगा और 600 नीट्स का पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट जो है देखने को मिलने वाला है। और इसमें भी आपको मल्टीपल वॉच फेसेस का, यानी कि अराउंड आपको 100 प्लस वॉच फेसेस का सपोर्ट जो है देखने को मिल जाएगा। और इसमें भी आपको मल्टीपल यूआई यानी कि 5 से 6 यूआई आपको इसमें भी देखने को मिल जाएगा। अब डिस्प्ले साइज यहाँ पे देखा जाए तो बहुत ही ज्यादा डिफरेंस निकल कर आ जाता है। तो बेस्ट देखा जाए तो AMOLED डिस्प्ले यहाँ पे सुपरनोवा में दी गई, तो क्वालिटी आपको अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी। और वहीं पे साथ में इन्फिनिटी में क्या है कि इसमें भी आपको एचडी डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी और क्वालिटी इसकी भी आपको अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी। बस यहाँ पे डिफरेंस क्या निकल कर आ जाता है इनके शेप और साइज को लेकर। यहाँ पे शेप और साइज बहुत ही अलग दिया गया है, तो यहाँ पे दोनों smartwatch की डिस्प्ले साइज बहुत ही अच्छी दी गई है और बहुत ही बेस्ट दी गई।
ये नहीं कि एचडी है तो आपको ज्यादा खराब देखने को मिलेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि इसमें भी आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट मिलेगा और पिक्सल रेज़ोल्यूशन इसका भी अच्छा खासा दिया गया
और 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट का सपोर्ट जो है दिया गया है।
और 600 निट्स का पिक ब्राइटनेस का सपोर्ट इसमें भी दिया गया। तो डिस्प्ले की क्वालिटी अराउंड आपको सेम देखने को मिल जाएगी। अब फ्रेंड्स बात करें इन दोनों स्मार्ट के मेन हाईलाइटिंग फीचर के बारे में, यानी कि ब्लूटूथ कॉलिंग के बारे में, तो इन दोनों स्मार्ट में आपको ब्लूटूथ कॉलिंग जैसा फीचर मिल रहा है, यानी inbuilt mic, speaker, dial pad, contact से कॉल हिस्ट्री का सपोर्ट आपको दोनों स्मार्ट में देखने को मिल जाएगा। यानी आप अपनी स्मार्ट वॉच से कॉल पे बात कर सकोगे, साथ ही साथ में कॉल को डायल भी कर सकोगे और कुछ कॉन्टैक्ट को सेव करके रख सकोगे। लेकिन अब डिफरेंस के बारे में बात करें तो Fire Boltt Infinity Smartwatch आपको चार जीबी का यानी फोर जीबी का यहाँ पे मेमोरी का भी सपोर्ट जो है देखने को मिल जाएगा, जो कि इनबिल्ट है, आप यहाँ पे कुछ भी स्टोर करके रख सकते हो। तो ये यहाँ पे बहुत बड़ा डिफरेंस निकल कर आ जाता है, सुपरनोवा में ये आपको देखने को नहीं मिलेगा। बात करें इन दोनों स्मार्ट के हेल्थ ट्रैकर्स के बारे में तो दोनों में आपको SpO2 का support, real time heart rate monitoring, sleep, breath, stress और उसी के साथ साथ फीमेल हेल्थ ट्रैकर्स का सपोर्ट मिल जाएगा। बात करें इन दोनों स्मार्ट के स्पोर्ट्स मोड को लेकर तो स्पोर्ट्स मोड में आपको डिफरेंस मिलेगा। Fire Boltt Supernova में आपको 1 2 3 यानी कि 123 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे, जबकि Fire Boltt Infinity Smartwatch में आपको 300 प्लस स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे, जो कि बहुत ही ज्यादा निकल कर आ जाता है। साथ ही साथ में वाटर रेजिस्टेंस को देखा जाए तो इसमें आपको कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा। दोनों में IP67 यानी हल्का फुल्का पानी लग जाता है बरसात वगैरह में, या यहाँ पे बौछार आ जाती है या पसीना वगैरह लग जाता है तो कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन फुली वाटर में चला जाता है तो यहाँ पे खराब हो जाएंगे दोनों। साथ ही साथ में इन दोनों में आपको स्मार्ट फीचर और स्मार्ट नोटिफिकेशन अलर्ट का सपोर्ट मिल रहा है, यानी Social Media से जो भी नोटिफिकेशन आएगा अपनी स्मार्ट वॉच पे ही देख सकोगे।
smartwatch.
Camera, music, torch, alarm, DND, weather forecast आपको दोनों स्मार्ट वॉच में देखने को मिल जाएगा। और दोनों स्मार्ट वॉच में आपको वॉइस असिस्टेंट का भी फीचर मिल रहा है और दोनों स्मार्ट वॉच में आपको इनबिल्ट गेम का भी फीचर जो है देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ में दोनों में आपको शायद कैलकुलेटर का भी फीचर जो है देखने को मिल जाएगा, क्योंकि कंपनी ने दोनों स्मार्ट वॉच में कैलकुलेटर यहाँ पे मेंशन नहीं किया है, लेकिन चांस है कि आपको दोनों में देखने को मिल जाएगा। और उसी के साथ साथ अब डिफरेंस के बारे में बात करें तो Fire Boltt Infinity में आपको क्या है, TWS यानी जो आपका ईयरबड्स होता है या जो आप बड्स लगाते हो उसको आप पेयर करा सकते हो या कनेक्ट करा सकते हो और गाने को एंजॉय कर सकते हो, क्योंकि इसमें आपको 300 प्लस गाना यहाँ पे सेव कर सकते हो इन्फिनिटी स्मार्ट वॉच में, क्योंकि यहाँ पे आपको चार जीबी का स्टोरेज मिल रहा है, तो ये फीचर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जबकि सुपरनोवा में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलेगा।
मिलेगा।
फ्रेंड्स ये कुछ स्पेसिफिकेशन मिल जाएगा इन दोनों स्मार्ट में। अब प्राइस पॉइंट को देखा जाए तो दोनों की प्राइस शायद उनचास सौ निन्यानवे रुपए है। इन्फिनिटी स्मार्ट वॉच आपको कल लॉन्च की जाएगी अमेजन पे और इसकी प्राइस कंफर्म है उनचास सौ निन्यानवे रुपए, जबकि सुपरनोवा की प्राइस कंफर्म नहीं है, लेकिन इसकी भी प्राइस कहीं ना कहीं लीक्स के अकॉर्डिंग उनचास सौ रुपए आ रही है, तो ये भी आपको पांच हजार रुपए में देखने को मिल जाएगा। अब देखा जाएगी कौन सा बेस्ट निकल कर आ जाता है, तो मैं तो बोलूंगा कि उनचास सौ रुपए में Fire Boltt Infinity Smartwatch worth है, क्योंकि इसमें आपको उस टाइप का फीचर मिला है। बस क्या है, Amoled डिस्प्ले देखने को नहीं मिल रही, बस यही एक कमी निकल कर आ जाती है, जो कि यहाँ पे चार जीबी का स्टोरेज मिल रहा है, कनेक्टिविटी का भी सपोर्ट मिल रहा है, TWS, और जो फीचर है वो आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा। बस यही कमी है कि आपको Amoled पैनल नहीं दिया गया, लेकिन तभी भी बड़ी डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाएगी। जबकि सुपरनोवा में क्या है, सब कुछ इसका बढ़िया है, लेकिन ये ओवर प्राइस जा रही है। Amoled डिस्प्ले के नाम पे बहुत ही ज्यादा यहाँ पे प्राइस ये लोग ले रहे हैं और लुक के हिसाब से, जबकि इसकी प्राइस अगर जानी चाहिए तो चार हजार रुपए बहुत मैक्सिमम जानी चाहिए, नहीं तो चौंतीस सौ निन्यानवे रुपए में ये स्मार्ट वॉच काफी ज्यादा वर्थ है।
लेकिन मैं बोलूंगा कि अगर ये उनचास सौ रुपये में मिलेगी सुपरनोवा तो आप इसको बिल्कुल भी मत लीजिएगा, बल्कि यहाँ पे आप इन्फिनिटी स्मार्ट वॉच को ले लीजिएगा, क्योंकि इसमें आप उस प्राइस पे देखा जाएगा तो वर्थ निकल कर आ जाती है, क्योंकि बड़ी डिस्प्ले मिलेगी, मेटल फ्रेम की बॉडी है, ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर है और टीडब्ल्यूएस कनेक्टिविटी का भी सपोर्ट मिल जा रहा है, साथ ही साथ में चार जीबी स्टोरेज का भी फीचर जो है देखने को मिल जा रहा है। तो ये कहीं ना कहीं उस प्राइस पे वर्थ निकल कर आ जाता है। लेकिन तब भी यहाँ पे तीन से चार सौ रुपये मुझे लगता है कि ये ज्यादा ले रहे हैं इन्फिनिटी पे, लेकिन वो चल जा रहा है क्योंकि इसमें आपको अच्छा खासा फीचर मिल रहा है। लेकिन यहाँ पे सुपरनोवा में क्या है, उनचास सौ रुपये ये बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा यहाँ पे निकल कर आ जाता है। तो चार हजार रुपये बहुत ही मैक्सिमम जा रहे हैं, लेकिन पांच हजार रुपये जाती है तो आप बिल्कुल भी मत लीजिएगा। इससे बढ़िया आप फायरबोल्ट ग्लैडिएटर को स्पेशल लॉन्च डेट या स्पेशल प्राइस पे लीजिएगा, वो आपको यहाँ पे मिल जाएगी पच्चीस सौ रुपए में। सेम यही है, बस Amoled पैनल नहीं मिलेगा। तो Amoled यहाँ पे कोई खास देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि दोनों स्मार्ट में आपको सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल रहा है, तो स्मूथ यहाँ पे चलने वाली है, डिस्प्ले क्वालिटी आपको दोनों में अच्छी देखने को मिल जाएगी। तो मैं तो बोलूंगा कि अगर आप परचेस करने की सोच रहे हो तो फायरबोल्ट इन्फिनिटी को लीजिएगा अगर आप पांच हजार रुपए लगाओगे। मैं तो ये भी बोलूंगा कि ये दोनों ही प्राइस के हिसाब से बहुत ही ज्यादा वर्थ निकल कर जा रही है। बाकी आपके मन में कोई सवाल या डाउट हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या मुझे Instagram पे डीएम कर सकते हो, वहां पर हम लोग डिटेल बातें कर सकते हैं। और आपके मन में कोई सवाल या डाउट हो इन दोनों स्मार्ट वॉच को लेकर या किसी और स्मार्ट वॉच को लेकर तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मुझे Instagram पे डीएम कर सकते हो, वहां पर हम लोग डिटेल बातें कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो समझ में आएगी। अगर समझ में आई हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट करो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही अपडेट, कंपेरिजन और अनबॉक्सिंग की वीडियो लेके आते रहता हूँ। मिलेंगे नेक्स्ट टाइम किसी अनबॉक्सिंग टिप के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।